क्या शराब और ड्रग्स के अलावा cruise Party में और भी कुछ ऑफर हो रहा था? क्या cruise Party में उस दिन नशे के साथ साथ शबाब भी ऑफर की जा रही थी? क्या वहां पर नग्नता परोसने की भी तैयारी थी? पर ऐसी ही कुछ खबर सामने आई है। ये बात बताई है उस शख्स ने जो रेड पर मौजूद था, जो रेड में एक विटनेस है, इनफैक्ट आर्यन का ही विटनेस है, और जिसने आर्यन के साथ अपनी सबसे पहली सेल्फी शेयर की थी। किरण गोसावी, प्राइवेट डिटेक्टिव, जो कि समीर वानखेड़े के साथ उस रेड पर मौजूद था, उसने कहा कि जब वो शिप पर गए तो उसने बहुत कुछ चीजें देखी। एक तो बहुत सारी गोलियां मिली वहां पर। ये गोलियां ड्रग्स की थी या किसी और चीज की वो उसे नहीं पता। दूसरी चीज जो उसने देखी कि वहां पर न्यूड डांस चल रहा था। Cruise के अंदर न्यूड डांस होने वाला था और न्यूड डांस भी एक चीज इस cruise Party में रखी गई थी। जाहिर सी बात है, दो दिन का ये cruise होने वाला था। दो तारीख को मुंबई से रवाना होकर ये गोवा जाने वाला था समंदर के रास्ते, और दो दिन का पूरा शेड्यूल था कि किस वक्त कौन सी Party है, कहीं पर पूल Party है, कहीं कुछ और Party है। तो इन्हीं Party में से एक ये न्यूड डांस वाली Party थी जो अकॉर्डिंग टू किरण गोसावी उसने उस दिन cruise पर देखी। जाहिर सी बात है, इस Party के ऑर्गेनाइजर्स काफी बड़े-बड़े थे, जिसमें से फैशन टीवी भी एक है और फैशन टीवी की कई नामी मॉडल्स जो है इस Party का हिस्सा बनी थी। इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल के डीजेस भी Party का हिस्सा थे। शराब थी, ड्रग्स थे और अब न्यूड डांस था। ये एक नया खुलासा इसको लेकर सामने आया है। हालांकि अब जो cruise Party है ये मुद्दा बहुत बड़ा बन गया है। ना NCB ने सोचा था, ना आर्यन ने सोचा था कि इस Party में जाने से वो मन्नत की जगह जेल पहुंच जाएंगे, और ना ही समीर वानखेड़े ने ऐसा सोचा था कि ये जो रेड है उनकी जिंदगी, उनके परिवार, उनकी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ सबको हिला देने वाली रेड होगी। कुछ इस तरह से फैल चुकी है ये ड्रग रेड। आर्यन की बेल पर आज सुनवाई थी, सुनवाई पूरी नहीं हो पाई, फैसला अब कल पर टला है।